Hello dear students, कैसे हैं आप? EBS या प्रियावर्ण ज्याइन की क्लास में आपका हारदिक स्वागत है बच्चो आप इस वीडियो में ले लदाक के घरों के बारे में जानकारी प्रापत करेंगे आपने पिछली वीडियो में जाना था कि गौरब जाननी अपनी लौनर के साथ ले पहुँच किया उसने बहाँ पर ले शहर की एक शांत गली में स्फेद पत्तर के सुन्दर मुझबूत घरों को देख उस गली के बच्चो ने जूले जूले करके गौरब जानने का स्वागत किया उसके बाद क्या हुआ चलो जानते हैं आप फिफ्ट क्लास की EVS की बुक लुकिंग राउंड या आसपास का पेज नंबर 122 उपन करें और इस वीडियो के साथ साथ इस टॉपिक को अपनी बुक पर भी देखें गौरब जाननी बता रहे हैं कि एक बच्चा जिसका नाम ताशी है वो मुझे खेंच कर अपने घर ले गिया उसका घर दो मंजिला था पत्रों को काट कर एक के ऊपर एक रखकर बना था उसका घर गर की दिवारों पर मिठी और चूनने से पताई की हुई थी अंदर से घर चपर जैसा लग रहा था हर तरफ घास पूस पड़ी हुई थी ताशी मुझे लकडी की सीडियों से पहली मंजिल पर ले गया ताशी ने बताया कि वो और उसका परिवार उपर की मंजिल पर रहते थे दा ग्राउंड फ्लोर इस फो आवर एनिमल्स एंड फोर स्टोरिंग नेसेसरी थिंग्स नीचे की मंजिल पर जानवरों के रहने की जगा थी और जुरूरत का सामान इकठा करके रखते थे तो बच्चों ले लेदाग के ईलाके में घरों के नीचे मंजिल में जानवरों को रखा जाता है और उपर की मंजिल पर खुद रहते हैं सर्दी के देनों में अक्सरीन का परिवार भी नीचे की मंजिल पर जानबरों के साथ ही रहता है I noticed that the ground floor had no windows कौरब जाननी बता रहे हैं कि मैंने देखा नीचे की मंजिल में कोई खिड की भी नहीं थी thick tree trunks were used to make the roof strong शत को मुझबूत बनाने के लिए पेड़ों के मोटे तने इस्तेमाल किये हुए थे ताशी then took me to the roof of his house फिर ताशी मुझे घर की शत पर ले गया अटा view I could see the same flat roofs all around आसपास का नजारा तो देखते ही वनता था सभी घरों की शतें समतल थी on some red chillies were laid out to dry and on some there were orange pumpkins and golden yellow corn केहीं लाल मिर्च सुखने के लिए फैली थी तो केहीं सीता फल और मक्का some had stacks of paddy and on some cow dung cakes were laid out to dry किसी शत पर धान के डेर लगे थे तो किसी पर उपले सूख रहे थे बच्चो इन सब चीजों को शत पर क्यों सुखाया जा रहा था क्योंकि इन्हें सरदियू में वहां पर स्टोर करके रखा जाता है यहां गर्मियों की तेज दूप में ही बहुत सारी फल सबजी सुखा ली जाती है यह थंडे दिनों में इस्तेमाल होती है जब फल सबजी नहीं मिल पाती क्यों नहीं मिल पाती सोचो तो जरा क्योंकि बिंटर या सरदियू में वहां पर स्नो या वर्ख पड़ जाती है जिसकी वज़ा से यह फिर उपलब्द नहीं होती है गौरव जानी बता रहे हैं कि बहां खड़ा मैं सोच रहा था कि किस तरह उनके घर का हर हिस्सा एक खास सोच से बनाया गया था बिलकुल बहां के मौसम और लोगों की जरूरत के अनुकूल I could understand how the thick walls, a wooden floor and a wooden ceiling protect them from the cold मुझे यह समझने में देरी नहीं लगी कि मोटी मोटी दिवारें लकडी के फर्ष और लकडी की शात ही ठंड से बचाते होंगे तो बच्चो अब आप जान चुके हैं कि बहां पर दिवारें मोटी मोटी क्यों होती हैं और लकडी की शात और फर्ष क्यों बनाये जाते हैं चलो आप बताओ हां क्योंकि उस इलाके में सर्दियों में स्नोफाल यानि वर्फ किरती है जिसकी वज़ा से वहां बहुत जादे ठंड हो जाती है सर्दियों में ठंड से बचने के लिए निचली मंजिल का प्रियोग किया जाता है तुम्हारे घर की शत कैसी है तुम्हारे यहां शत किन किन कामों के लिए इस्तेमाल होती है कौन बताएगा चलो आप बताओ मिर्च सुकाने के लिए सबजियों को सुकाने के लिए अचार को सुकाने के लिए इत्यादी बच्चो आप इन सब जानकारियों को अपनी कॉप्पी में नोट करना इस वीडियो में इतना ही है वे नाइस तो